हेलो दोस्तों, आज सुबह सुबह अगर आप लोग को यूट्यूब की तरफ से इस तरीके का मेल मिला हुआ है या फिर वाईटी स्टूडियो एप्लीकेशन के अंदर अगर इस तरीके का नोटिफिकेशन शो कर रहा है तो आज की इस वीडियो में इसी के बारे में पूरा डिटेल में बात करेंगे कि यहाँ पे आपको कहाँ पे क्लिक करना चाहिए, डिसमिस पे या फिर लर्न मोर में, और ये क्या है, और साथ में यूट्यूब इस मेल में क्या बता रहा है, इस वीडियो इसी बारे में इस वीडियो में पूरा डिटेल में बात करने वाले हैं। तो अगर आप लोग भी यूट्यूब पे काम करते हैं तो इस वीडियो को पूरा एकदम ध्यान से देखना है, क्योंकि ये जो वीडियो है आप लोग के लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो दोस्तों ये जो दोनों नोटिफिकेशन आप लोग को मिल रहा है, यानी पहला जो आप लोग को मेल मिला हुआ है और सेकंड में ये जो वाईटी स्टूडियो एप्लीकेशन के अंदर यहाँ पे एक नोटिफिकेशन शो कर रहा है, ये दोनों आपस में लिंक है। अब कैसे है आप लोग को समझाता हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये इस मेल के अंदर क्या लिखा हुआ है ये आप समझिए। तो यहाँ पे बता रहा है shorts ad revenue sharing start today, यानी आज से यूट्यूब शॉर्ट वीडियो जो है वो मोनेटाइज होना शुरू हो जाएगा और आपके शॉर्ट वीडियो पे जो भी शॉर्ट फीड से ऐड आएगा, मतलब शॉर्ट फीड से व्यूज आता है और उसमें शॉर्ट फीड में ऐड चलेगा, तो ऐड के बदले जो भी पैसा आप लोग का यहाँ पे अर्निंग होगा वो आप लोग को मिलेगा आज से। आज है दो फरवरी, वैसे एक फरवरी से बोला जा रहा था, लेकिन आज से आप लोग को पैसा मिलना स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे दो कंडीशन यूट्यूब बता रहा है कि अगर आप ये दोनों चीज अगर आप पूरा करके नहीं रखते, कंप्लीट करके नहीं रखते, मान लीजिए एक सेटिंग की तरह अगर आप इस सेटिंग को नहीं करते अपने चैनल पे, तो आपके शॉर्ट वीडियो पे एड्स नहीं आएगा, उसके बदले आप लोग को पैसा नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे क्या क्या है, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दो ऑप्शन यहाँ पे बता रहा है। सबसे पहला एक नंबर ये है, दो नंबर ये है। तो सबसे पहला तो यहाँ पे आपका शॉर्ट वीडियो कैसे मोनेटाइज होगा, तो यूट्यूब कुछ दिन पहले यहाँ पे शॉर्ट्स के लिए जो टर्म्स एंड कंडीशन जो एग्रीमेंट बनाया था वो सभी के वाईटी स्टूडियो में यहाँ पे शो करवाया गया था, तो वहां पे जाकर के आपको एक्सेप्ट करना था। तो जैसे अगर आप उसको एक्सेप्ट कर लिए थे उस टाइम, तो अब से आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। आप अपने चैनल पे शॉर्ट वीडियो डालिए, उसमें शॉर्ट फीड से ऐड आएगा, उसमें मतलब रेवेन्यू भी आप लोग को मिलेगा, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। उसके बाद सेकंड यहाँ पे बता रहा है कि अगर आपने उस टाइम अगर शॉर्ट्स जो मतलब शॉर्ट फीड के लिए जो भी एग्रीमेंट बनाया गया था, अगर आप उस टाइम एक्सेप्ट नहीं किए तो अभी आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। अगर आप एक्सेप्ट नहीं करते हैं तो आपको शॉर्ट फीड से जो भी एड उसमें चलेगा, मतलब उससे जो भी अर्निंग होगा वो आप लोग को नहीं मिलेगा। तो आपको सबसे पहले एक्सेप्ट करना पड़ेगा। तो एक्सेप्ट कैसे करना है तो वही बता रहा है कि आपको वाईटी स्टूडियो में एक नोटिफिकेशन मिल रहा होगा, वहां से जाकर के आप एक्सेप्ट कर सकते हैं। और अगर आप लोग को नहीं समझ में आ रहा है कि कैसे एक्सेप्ट करना है तो इस पे मैंने पूरा डिटेल में जो वीडियो बनाया था उसका लिंक मैं ऊपर आई बटन में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और एंड स्क्रीन में तीनों जगह डाल दूंगा। तो, तो आप उस वीडियो को देख करके एकदम पूरा जो एग्रीमेंट है उसको कैसे एक्सेप्ट करना वो आप देख सकते हैं, सीख सकते हैं। तो अब आपको यहाँ पे क्या करना है, आप यहाँ पे देख सकते हैं गो टू स्टूडियो का ऑप्शन मिलता है, आपको इस पे क्लिक कर देना है। अब जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इस तरीके से थोड़ा पेज रिलोड होता है और यहाँ पे वाईटी स्टूडियो एप्लीकेशन यहाँ पे ओपन हो जाता है। लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे नीचे बता रहा है कि आपने जो टर्म्स एंड कंडीशन है शॉर्ट्स के लिए वो ऑलरेडी आपने एक्सेप्ट कर लिया है, तो ये आपके मतलब आपको कुछ भी नहीं करना है। अब आपका जो शॉर्ट वीडियो है उसमें एड चलेगा, उसके बदले आप लोग को पैसा मिलेगा।
लेकिन अगर आपने एक्सेप्ट नहीं करा होगा तो यहीं पे आपको टर्म्स एंड कंडीशन का जो ऑप्शन है, वो एक्सेप्ट करने के लिए मिलेगा तो उस पर क्लिक करना है। और कैसे कैसे करना है मैंने पहले एक वीडियो में बता दिया तो आप उस वीडियो को देख लीजिए और आसानी से एक्सेप्ट कर सकते हैं। तो इस इस मेल में क्या था आप लोग को समझ में आ गया होगा। और इस नोटिफिकेशन में भी यही है कि आज से शॉर्ट वीडियो में एड्स आना स्टार्ट हो जाएगा और उसके बदले आप लोग को पैसा मिलेगा। तो पूरा जो भी डिटेल वगैरह यहाँ पे बताया गया, आप यहाँ पे पढ़ सकते हो, जो भी टर्म्स एंड कंडीशन है। तो बस यही था। और अगर आपने एक्सेप्ट नहीं किया तो आपको एक्सेप्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, आप जाकर के उस वीडियो को देख लीजिए। बस फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना है और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना है ऐसे ही यूजफुल वीडियोज देखने के लिए। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।